नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, what do you understand by evolution by stages. अब इस क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जा रहा है कि Evolution by Stages इसका मतलब क्या है। देखो Evolution by Stages इसका मतलब ये है कि जो Evolution है ना वो एकदम से नहीं हो जाता। Evolution एक बहुत ही ज़्यादा स्लो और कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है। Evolution के अंदर बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता होता है, बहुत सारी जनरेशन्स लगती होती हैं और धीरे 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 करते करते थोड़े थोड़े चेंजेस आते हैं। जब वो एक्यूमुलेट हो जाते हैं तो काफ़ी बड़ा चेंज आता है जिसकी वजह से Evolution होता है। और इस बात को एक्सप्लेन करने के लिए ना एक ऑर्गन कैसे डेवलप होता है उसका एग्जाम्पल आप दे सकते हो। तो आप ऐसे लिखोगे, organs do not evolve all of a sudden in species. जो ऑर्गन्स है ना वो एकदम सडनली नहीं अपीयर हो जाते। ऐसा नहीं होगा कि पिछली जनरेशन के अंदर एक ऑर्गन नहीं था और नेक्स्ट जनरेशन के अंदर एक ऑर्गन की डेवलपमेंट हो गई है, ऐसा कभी भी नहीं होगा। Evolution is a continuous and slow process. जो Evolution है ना वो एक कॉन्टिन्यूस और बहुत ही ज़्यादा स्लो प्रोसेस है। Evolution by stages means that complex organs will be created bit by bit over several generations. किसी भी ऑर्गन की अगर डेवलपमेंट होनी है ना किसी स्पीशीज के अंदर, तो धीरे धीरे बिट बाय बिट बहुत ज़्यादा धीरे धीरे वो डेवलप होगा और काफ़ी सारी जनरेशन्स लगेंगी एक ऑर्गन को कंप्लीटली डेवलप होने के अंदर। फॉर एग्जाम्पल देखो हमारे पास आईज है ना, और आईज सिर्फ हमारे पास थोड़ी है, बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं जिनके पास आई है। अभी जो आई है ना ये एक बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ऑर्गन है। तो स्टार्टिंग के अंदर जो सबसे पहला लिविंग ऑर्गेनिज्म होगा ना जिसके पास आई आई होगी, जिसके पास ऐसा आई होगी देखने के लिए आंखें होंगी, आज के टाइम पे जैसी हमारी आईज है ना, अर्थ के ऊपर जो सबसे पहला लिविंग ऑर्गेनिज्म होगा जिसके पास आई प्रेजेंट होंगी, जिसके पास आईज होंगी, उसकी आंखें और हमारी आंखें कंप्लीटली डिफरेंट है। जो सबसे पहला लिविंग ऑर्गेनिज्म होगा ना उसके पास हमारी जैसी आईज नहीं होंगी, उसके पास तो सिर्फ ना एक आई स्पॉट होगा और वो सिर्फ ये ही बता सकता होगा कि लाइट है या फिर लाइट नहीं है, सिर्फ लाइट की प्रेजेंस और एब्सेंस के बारे में बता सकता होगा। फिर धीरे धीरे जाके जब इम्प्रूवमेंट होगी बिट बाय बिट, थोड़ा सा Evolution और होगा, तो वो लाइट की प्रेजेंस और एब्सेंस के साथ साथ लाइट की इंटेंसिटी के बारे में भी बता पाएगा कि कितनी ज़्यादा ब्राइट लाइट है। फिर धीरे धीरे कलर्स के बारे में भी बता पाएगा और फाइनली जाके हमारी जो आंखें हैं जो कि एक बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ऑर्गन है, फाइनली जाके इस तरह की आईज डेवलप हो गई होंगी।
तो eye is a complex organ, it can not be generated by a single DNA change. एक सिंगल डीएनए के अंदर हल्का सा चेंज आने की वजह से आंखों जैसा कॉम्प्लेक्स ऑर्गन क्रिएट नहीं किया जा सकता। Early organisms had eye spots to detect only the presence और एब्सेंस ऑफ लाइट। शुरुआत के अंदर जो नए नए ऑर्गेनिजम्स थे ना, जब अर्थ जो अर्थ के ऊपर शुरुआत में जो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट थे जिनके पास आईज थी, उनके पास जो आईज होती थी ना, वो सिर्फ यही बता पाती थी कि लाइट है या फिर लाइट नहीं है। Gradually with time eyes developed bit by bit over several generations. धीरे धीरे टाइम के साथ साथ जो आईज है धीरे धीरे वो इम्प्रूव होते गई और बहुत सारी जनरेशन्स के बाद जो आईज हैं वो इतने ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ऑर्गन की फॉर्म के अंदर अब हमारे पास अवेलेबल है। तो क्लियर हो गया आपको Evolution by Stages का मतलब क्या होता है? Evolution by Stages का मतलब यह है कि Evolution एकदम से कभी भी नहीं होता। जो Evolution है ना, ये कॉन्टिन्यूस और स्लो प्रोसेस है। कॉन्टिन्यूस तो है पर ये बहुत ही ज़्यादा स्लो प्रोसेस है। Evolution का मतलब होता है करेक्टरिस्टिक्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा चेंज आ जाना, और किसी ऑर्गन की अगर डेवलपमेंट हो रही है तो इसका मतलब यही है कि करेक्टरिस्टिक्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा चेंज आ रहा है, तभी ऑर्गन के एग्जाम्पल से आप इसका आंसर लिख सकते हो। अब किसी भी ऑर्गन के डेवलपमेंट, अगर किसी भी ऑर्गन की डेवलपमेंट हो रही है ना स्पीशीज के अंदर, तो जो ऑर्गन की डेवलपमेंट है वो एकदम से नहीं हो जाती। मतलब ऐसा नहीं है कि प्रीवियस जनरेशन के अंदर एक ऑर्गन नहीं था और नेक्स्ट जनरेशन के अंदर एक नया ऑर्गन डेवलप हो गया है, ऐसा कभी भी नहीं होगा। Evolution हमेशा हमेशा स्टेजेस के अंदर होता है और इसका मतलब ये है कि जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गन्स हैं they will be created bit by bit over several generations. Complex organs will be created bit by bit over several generations. और इसके एग्जाम्पल के अंदर आप आई का एग्जाम्पल दे सकते हो कि जो हमारी आईज हैं वो एक कॉम्प्लेक्स ऑर्गन है, सिर्फ कॉम्प्लेक्स नहीं काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ऑर्गन है, और इतना कॉम्प्लेक्स ऑर्गन एक सिंगल डीएनए चेंज से क्रिएट नहीं हो सकता, मतलब एक ही जनरेशन के अंदर ये क्रिएट नहीं हो सकता। जो अर्ली ऑर्गेनिजम्स थे ना, शुरुआत के जो ऑर्गेनिजम्स थे, उनके पास जो आईज हुआ करती थी उन्हें आई स्पॉट्स बोलते हैं, और उनकी आईज सिर्फ ये बता सकती थी कि लाइट है या फिर लाइट नहीं है, वो सिर्फ प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ लाइट के बारे में बता सकती थी। फिर ग्रेजुअली विथ टाइम, धीरे धीरे टाइम के साथ साथ जो आईज हैं वो डेवलप हुई और धीरे धीरे bit by bit over several generations वो डेवलप होते होते जैसे हमारे पास आईज है ना, इस तरह की आईज में कन्वर्ट हो गई हैं।